सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चानल इंडियन देसी घी को और घी से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए देसी घी आयूर्वेद का वो खजाना है जिसके बारे में समय समय पर अलग अलग बातें सामने आती रही है एक समय था जो बाजार में रिफाइन ओयल की ब्रांडिंग के चलतें देसी घी के धेरो नुकसान बताए गए जो देसी घी भारतियों की डाइट का एहम हिस्सा हुआ करता था उसे ही सेहत के लिए हानिकारण बता कर भूजन से अलग कर दिया गया लेकिन अच्छी चीज़ें ज्यादा दिनों तक दूर नहीं रहती ठीक उसी तरह देसी घी के फाइदे अब विज्ञान भी गिना रहा है आधुनिक विज्ञान ने देसी घाय के घी पर रिसर्च के बाद ये सिद्ध किया है कि देसी घी कई बिमारियों का रामबान इलाज है ये दिमाग के सिहत के लिए वर्दान माना गया है विडियो में आगे जानिए देसी घी के प्रियोग से जुड़ी ये खास बाते दिमाग के लिए बहतरीन आयुर्वेद के मुताबिक घी दिमाग के लिए फाइदे मंद है घी दिमाग को तेज बनाने के साथ ही या दाश को बढ़ाता है घी माइन को डी टॉक्सिफाई करता है ये दिमाग को शांत करता है और स्मरण शक्ती को तेज करता है देसी की खाने से जितने फाइदे मिलते हैं उतने ही फाइदे इसकी मसाज से भी मिलते हैं इसका प्रियोग पंच कर्मा में माइन रिलाक्स में क्या जाता है गुनगुने घी की पत्ली धार जब मस्तिश्क पर पड़ती है तो ये सारी इंद्रियों को खोल देती है दिमाग को ये शांती प्रदान करती है और तनाव मुक्त भी नस्य क्रिया के दोराν जब नावक में गी के कुछ गुन्दे डाली जाती है तो ये दिमाग को भी हिल करती है दिमाग मी मोजूद तंतर से रिलाक्स होता है ये दिमाग को तर करता है खुश की दूर होती है ऐसा होने से स्मरण शक्ती भी पड़ती है बच्चों के लिए देसीगी संपूर्ण पोशन उपलब्द कराता है एक नियमित मात्रा में इसका सेवन भी बहुत जरूरी है विटामिन का भंडार देसीगी में विटामिन A, D, E और K उचित मात्रा में बाय जाता है रोजमरा के जिन्दी में ये विटामिन बहुत जरूरी होते है विटामिन A तेज आखों और नम तवचा के लिए जरूरी है तो वहीं विटामिन D ठकान और हट्डियों के दर्थ को दूर भगाता है विटामिन E, दिल और विटामिन K हड़ियों की मजबूती के लिए ज़रूरी है क्या आप जानते हैं घी में हेल्दी फाट होता है ओलिव ओल और नारियल के तिल की तरह ही घी में भी हेल्दी फाट पाय जाता है जिससे आपको खराब फाट भगाने और वजन कम करने में मदद मिलती है सेलेबरिटी नुट्रेशनिस रुजुता दिवेकर के मताबिग घी में अमीनो एसिट होता है जो जमे हुए फाट को पिगला कर फाट सल्स का साइस पहले की तरह करने में मदद करता है अगर आपको लगता है कि आपके शरीर में फाट जल्दी खटा होने लगता है तो आपको अपनी डाइट में घी जरूर शामिल करना चाहिए इसके साथ ही घी एनरजी की खान है क्या आप जानते हैं कि हम अपनी डाइट में जो कार्ब खाते हैं उनकी तुल्दा में घी उर्जा का बहतरीन श्रोथ है दरसल घी में मेडियम चेन फैटी आसिट होती है जिने लिवर सीधे सोख लेता है और जल्दी बर्न भी करता है घी ब्यूट्रिक आसिट से भरपूर है जिसके ठीरो फायदे हैं दरसल हमारा शरीर फायबर को ब्यूट्रिक आसिट में बदलने का काम करता है ऐसे में अगर आप अपनी डाइट में देसी की शामिल करते हैं तो इससे शरीर का काम और भी आसान हो जाता है गी में मौझूद डूट्रिक आसेट फाइबर को एनरजी में बदलते हैं जिससे आतों की दिवार भी मजबूत होती हैं यह हमारे digestive system और metabolism के लिए helpful है और जब बेट खुश रहेगा तो दिमाग भी खुश रहेगा और साथ ही यह तेज भी होगा गी से जुड़ी और जानकारी के लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर दिये लिंक पर जा सकते हैं साथ ही शुद्ध देसी खी अगर आप राप्त करना चाहते हैं तो उसके साथ में दिये लिंक पर ज़रूर विज़िट करें सब्सक्राइब कीजी हमारी यूट्यूब चानल इंडियन देसी खी को और घी से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए